इंडिया में अगर ईवी सेगमेंट की बात की जाए तो टाटा मोटर्स लीड कर रहा है और ये लीडरशिप उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कम टाइम के अंदर अचीव की है। साथ ही इस लीडरशिप को आगे भी कंटिन्यू करने के लिए वो रेगुलर इंटरवल्स पर नए नए प्रोडक्ट्स अपने ईवी सेगमेंट के अंदर उतार रहे हैं। अभी फिलहाल में टाटा मोटर्स के पास में है Tigor EV, Tiago EV and Nexon EV. But recently Tata Motors ने रिवील कर दिया है कि उनकी पंच ईवी भी मार्केट के अंदर जल्द ही आने वाली है। और अगर बात की जाए इस ईवी की, यानी कि पंच ईवी की, तो ये राइवल करेगी Citroen EC3, Exter EV जो कि अपकमिंग मॉडल आने वाला है एक्स्टर का, और पंच ईवी डिराइव रहने वाली है टाटा के नए एक्टिव डॉट ईवी प्लेटफॉर्म के ऊपर जो कि हाल ही में रिवील किया गया है टाटा मोटर्स की तरफ से। अभी जो प्लेटफॉर्म है ना, इसकी फुल फॉर्म है advance connected tech intelligent electric vehicle, जो कि डेडिकेटेड इलेक्ट्रिक कार्स के लिए इन्होंने ये प्लेटफॉर्म बनाया है। और जो इनकी फ्यूचर के अंदर ईवीज आने वाली हैं जैसे कि Harrier EV, Safari EV and even Curvv, उसको भी इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर डिराइव किया जाएगा। अब इस प्लेटफॉर्म की ना बहुत सारी खासियत है जो मैं आपको आज इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। साथ ही पंच ईवी के बारे में मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा। अब इस प्लेटफॉर्म पर ना सबसे पहली चीज कि जो पंच ईवी है वो पहली इलेक्ट्रिक कार होगी जो कि इसके ऊपर आ रही है, उसके बाद इनकी फ्यूचर कार्स आएंगी। अब इस प्लेटफॉर्म की जो सबसे बड़ी खासियत है ना वो है कि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर ना डिफरेंट साइजेस ऑफ चैसी बन सकते हैं और हो सकते हैं, यानी कि जो इनकी फ्यूचर ईवीज आने वाली हैं जैसे कि कर्व, हैरियर और इवन सफारी, तो अगर आप देखेंगे तो पंच एक छोटी कार है, वो भी इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आ रही है। साथ ही हैरियर एक बड़ी कार है, सफारी बड़ी है, साथ ही कर्व बड़ी है। तो बेसिकली ये प्लेटफॉर्म अलाउ करता है डिफरेंट साइज ऑफ चैसी जो कि इसके ऊपर बन सकते हैं और इसके ऊपर हो सकते हैं। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है। साथ ही डिफरेंट स्टाइल जो बॉडी स्टाइल्स है उसको भी ये प्लेटफॉर्म अलाउ करता है, इसीलिए इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आगे इनके फ्यूचर ईवीज आने वाली हैं और पंच ईवी सबसे पहली कार है जो कि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आ रही है। दूसरी चीज़ की अगर मैं बात करूं तो अभी फिलहाल में जो ईवीज थी यानी कि Tigor, Tiago and even Nexon, वो थी आर्किटेक्चर यानी कि जिप्ट्रॉन आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड, बट पंच ईवी रहेगी इनके नए प्लेटफॉर्म के ऊपर यानी कि एक्टिव डॉट ईवी प्लेटफॉर्म के ऊपर। और ये प्लेटफॉर्म अलाउ करता है फ्रंक, यानी कि अगर आप देखेंगे तो अभी तक जो इनकी ईवीज है उनके बोनट को अगर आप ओपन करेंगे तो वहां पर हमें किसी भी टाइप का फ्रंक नहीं देखने के लिए मिलता। फ्रंक मतलब जो बोनट है उसके अंदर आपको एक स्टोरेज स्पेस मिल जाएगी जो कि आप एज अ डिक्की आप कह सकते हो, यानी कि अपने स्टोरेज स्पेस के तौर पर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली हमें जो बूट स्पेस है वो पीछे मिलता था, बट वो अब यहाँ फ्रंट में भी हमें देखने के लिए मिल जाएगा, यानी कि ये प्लेटफॉर्म ना अलाउ कर रहा है फ्रंक को और फ्रंक यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल जाएगा, तो ये काफ़ी बड़ा एडवांटेज भी है।
अब इस प्लेटफॉर्म के ना बहुत सारे की पिलर्स हैं, जैसे कि आप यहाँ पर वीडियो के अंदर देख सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म के अंदर सबसे पहले हमें पावर ट्रेन देखने के लिए मिलता है, उसके बाद चैसी है, देन इलेक्ट्रिकल आर्किटेक्चरल है, उसके बाद क्लाउड आर्किटेक्चरल है। अब यहाँ पर ना सबसे बड़ा जो इंप्रूवमेंट हुआ है ना वो ये है कि 10% इंप्रूवमेंट हुआ है फ्रॉम जिप्ट्रॉन आर्किटेक्चरल, यानी कि जो पहले इनकी ईवीज आ रही थी उससे यहाँ पर 10% ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिलेगा हमें एक्टिव डॉट ईवी प्लेटफॉर्म के साथ। अब इससे क्या होगा कि जो माइलेज है ना वो 300 किलोमीटर से लेके 600 किलोमीटर की जो रेंज है ना वो ये प्लेटफॉर्म यहाँ पर देगा, यानी कि पंच ईवी के साथ में हमें जो माइलेज है ना 300 किलोमीटर की जो माइलेज है वो मिल जाएगी, और जो ट्रू माइलेज है ना वो 250 किलोमीटर के साथ मिल जाएगी। और जो लॉन्ग रेंज होगी यानी कि जो पंच ईवी है वो दो रेंजेस के साथ में आएगी, long range and medium range. Medium range के अंदर हमें 300 किलोमीटर की रेंज और ट्रू रेंज 250 किलोमीटर की मिल जाएगी, एंड लॉन्ग रेंज के साथ में 400 किलोमीटर की रेंज और ट्रू रेंज हमें मिलेगी 350 किलोमीटर की। तो ये काफी बड़ा अपडेट है, एक छोटी कार से इतना बड़ा जो माइलेज है वो हमें यहाँ पर मिलने वाला है। अब जो इनका नॉर्मल, अ, यानी कि मीडियम रेंज होगी उसके अंदर हमें 25 किलोवाट आवर के बैटरी पैक मिलेगा, और जो इसकी लॉन्ग रेंज होगी वहां पर हमें 35 किलो, किलोवाट आवर का बैटरी पैक देखने के लिए मिल जाएगा। और इधर अगर मैं हाईलाइट्स की बात करूं, ये प्लेटफॉर्म अलाउ करता है front wheel drive, rear wheel drive and all wheel drive option to, यानी कि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर ना आगे इनकी जो फ्यूचर ईवीज आने वाली हैं उसके अंदर अगर ये ऑल व्हील ड्राइव ऑप्शन देते हैं, फ्रंट व्हील देते हैं, रियर व्हील ड्राइव देते हैं ना, तो हर एक चीज इस प्लेटफॉर्म के ऊपर लग सकती है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपको पंच के अंदर ऑल व्हील ड्राइव ऑप्शन मिलने वाला है, मैं सिर्फ यहाँ पर अभी आर्किटेक्चरल जो इनका नया प्लेटफॉर्म आया है उसके बारे में यहाँ पर बात कर रहा हूँ। साथ ही अगर मैं बात करूं तो ये प्लेटफॉर्म ना, अ, ओवरऑल देगा charging speed with up to 11 kilowatt AC and 150 kilowatt DC, दोनों ऑप्शंस हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड साथ ही इस प्लेटफॉर्म के साथ में अगर आप 10 मिनट भी अपनी कार को चार्ज करेंगे ना तो 100 किलोमीटर की जो रेंज है ना वो आपको मिल जाएगी अगर आप फास्ट चार्जर से चार्ज करते हैं। तो बेसिकली ये प्लेटफॉर्म काफ़ी ज़्यादा हाईटेक है, एडवांस है और अभी तक हमें ईवीज के अंदर इतना अच्छा प्लेटफॉर्म देखने के लिए नहीं मिला। सो ओवरऑल अगर मैं बात करूं अब पंच की, तो देखिए बेसिकली जो पंच है ना वो नए प्लेटफॉर्म के ऊपर आ रही है। और सबसे पहले अगर हम बात करें अब इसके लुक्स की, तो लुक्स अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल हमें नेक्सॉन वाले लुक्स यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं। बेसिकली आप इसे मिनी नेक्सॉन कह सकते हैं। फ्रंट के अंदर एज सच कोई भी चेंजेस नहीं है। साथ ही हमें यहाँ पर welcome feature and good bye feature भी देखने के लिए मिल जाएगा विद द पंच. यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स भी यहाँ पर मिल रहे हैं, फुल एलईडी सेटअप हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही अगर आप साइड लुक देखेंगे तो वहां पर अलॉयज का चेंजेस है एंड रियर के अंदर कुछ भी चेंज नहीं किया गया है, बट इंटीरियर के अंदर काफी ज्यादा अपग्रेड हमें देखने के लिए मिल जाएगा।
हमें फ्रंक मिलेगा जो मैंने आपको बताया, electronic parking brake with auto hold feature, 360 degree camera, साथ ही R K dot E V app suite, multiple voice assistant, leatherette ventilated seats, air purifier with A Q I display, S O S function, D C fast charging and और भी अदर Features हैं जो कि हमें यहाँ पर मिल रहे हैं। और यहाँ पर ना अब सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जो पंच ईवी है वो बेसिकली दो रेंजेस के साथ में आ रही है, मीडियम एंड लॉन्ग, जो मैंने आप लोगों को बताया। अब यहाँ पर 25 किलोवाट आवर की बैटरी मीडियम के साथ एंड लॉन्ग रेंज के साथ 35 किलोवाट आवर की बैटरी। रेंजेस भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं। अगर आप लोग मीडियम रेंज चूज करते हैं तो यहाँ पर आपके पास जो वेरिएंट्स मिल जाते हैं वो है smart, smart plus, adventure, empowered and empowered plus. अब अगर आप मीडियम रेंज ले रहे हैं तो यहाँ पर आपको जो चार्जिंग ऑप्शन मिलता है ना वो है 3.3 किलोवाट आवर का वॉल बॉक्स चार्जर जो कि यहाँ पर मिलेगा। बट अगर आप लोग लॉन्ग रेंज चूज करते हैं तो यहाँ पर जो आपको वेरिएंट्स मिल जाते हैं वो है empowered plus, empowered and adventure. ये तीन वेरिएंट्स आपको मिल जाएंगे एंड यहाँ पर एक अपग्रेड है। यहाँ पर आपको 7.2 किलोवाट आवर का जो फास्ट होम चार्जर है वो भी आपको यहाँ पर एज अ ऑप्शन अवेलेबल मिल जाएगा, जो कि आप अपने घर पर लगा सकते हैं। साथ ही 3.3 किलोवाट आवर का जो यहाँ पर वॉल बॉक्स चार्जर है वो तो मिल ही रहा है। तो बेसिकली लॉन्ग रेंज अगर आप लेते हैं तो यहाँ पर दो चार्जिंग ऑप्शंस आपको अवेलेबल मिल जाते हैं एंड दोनों ऑप्शंस के साथ में आपको 5 कलर ऑप्शंस की जो चॉइसेस है वो देखने के लिए मिल जाएगी। एंड अगर आप लोग देखना चाहते हैं इनके Features की किस वेरिएंट के अंदर कौन-कौन से Features मिल रहे हैं तो यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ लिस्ट लगा देता हूँ, आप चेकआउट कर सकते हैं। अब बात आती है पंच ईवी के एक्सपेक्टेड प्राइसिंग के बारे में। तो सो जो इसकी प्राइसिंग होगी ना वो अप्रोक्सीमेट रहने वाली है 11 लाख रुपए से लेके 15 और 16 लाख रुपए के आसपास जो प्राइस है वो पंच ईवी की रहने वाली है। सो, दोस्तों ये था मेरी तरफ से in detail, uh, details about all new Tata Punch EV and आपको ये कार कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही इस कार को आप प्रेफर करेंगे या नहीं करेंगे मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।